भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर विरल आचार्य ने इस्तीफा दे दिया है। पुरानी खबर हो गई है, सुबह से चल रही है। विरल ने अपना टर्म खत्म होने के छः महीने पहले ही इस्तीफा दिया है। रिजर्व बैंक ने एक स्टेटमेंट जारी करके बताया है कि कुछ निजी कारणों से विरल ने 23 जुलाई के बाद डिप्टी गवर्नर के ओहदे पर बने रहने में असमर्थता जताई है, मजबूरी जताई है। <clears throat> विरल आचार्य 23 जनवरी 2017 से बतौर डिप्टी गवर्नर आरबीआई से जुड़े थे। विरल पोस्ट इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन यानी उदारीकरण के बाद सबसे कम उम्र में आरबीआई के डिप्टी गवर्नर बनने वाले पहले शख्स थे। अंग्रेजी अखबार इंडियन एक्सप्रेस की खबर के मुताबिक विरल बतौर economics professor New York university से दोबारा जुड़ने जा रहे हैं। इससे पहले अरविंद पनगढ़िया, अरविंद सुब्रमण्यम और उर्जित पटेल भी इस्तीफा दे चुके हैं। विरल आचार्य भी उनमें से एक हैं। ये चारों छाताधारी हैं, पैराट्रूपर्स हैं, ऊपर से आए थे। अब विरल आचार्य को मिलाकर इनमें से तीन छाताधारी तो अपने अपने कंफर्ट जोन अमेरिका और इंग्लैंड जा चुके हैं। विरल भी जाने वाले हैं, वो जाएंगे वापस न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी। बीते सात महीनों में ये दूसरी बार है जब आरबीआई के किसी सीनियर अधिकारी ने अपने ओहदे से इस्तीफा दिया है। इससे पहले आरबीआई गवर्नर उर्जित पटेल ने भी दिसंबर में निजी कारण का हवाला देते हुए अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया था। उर्जित पटेल के इस्तीफे के बाद से ही ये कयास लगाए जा रहे थे कि विरल भी जल्द ही अपने ओहदे से इस्तीफा देने जा, जा सकते हैं। विरल आचार्य सेंट्रल बैंक्स की आज़ादी के बहुत बड़े पैरोकार रहे हैं। जब उर्जित पटेल ने सरकार को फंड ट्रांसफ़र, वो भी रिजर्व बैंक ऑफ India के फंड ट्रांसफ़र किए जाने जैसे मुद्दों को लेकर इस्तीफा दिया था, तब भी आचार्य ने उर्जित का साथ दिया था। रिजर्व बैंक की तरफ से जब रेपो रेट में कटौती की गई थी, तब इस मामले पर आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास, जो वैसे तो इतिहास पढ़े हुए हैं लेकिन आरबीआई के गवर्नर हैं, विरल आचार्य के बीच अनबन की खबरें आई थीं। शक्तिकांत दास ने रेपो रेट में कटौती के जरिए इकोनॉमिक ग्रोथ की बात कही थी, जबकि विरल आचार्य ने खाने और तेल को छोड़कर दूसरे क्षेत्रों में बड़ी बढ़ती हुई महंगाई को देखते हुए रेपो रेट में कटौती को लेकर आगाह किया था। बातचीत के लिए मेरे साथ हैं जयंत रॉय चौधरी, वरिष्ठ पत्रकार हैं। जयंत, मैं ये जानना चाहता हूँ आपसे, उर्जित पटेल से लेकर अरविंद सुब्रमण्यम, अरविंद पनगढ़िया और अब विरल आचार्य, इन सब ने अपने इस्तीफे के पीछे निजी वजहों का, निजी कारणों का हवाला दिया है। ये कारण वाकई निजी हैं या सरकार की नीतियों से जुड़े हुए हैं?
ऑफिशियली तो निजी है, परंतु लगता नहीं है कि निजी है, क्योंकि आ, देने से पहले ही झगड़ा तो मोल लिया था दोनों ने।
ऑफिशियली निजी हैं। हम्म।
आ, जैसे आपने कहा कि फंड ट्रांसफ़र मतलब कि रिजर्व रिजर्व बैंक के जो रिजर्व्स हैं उसको रीवैल्यूएशन के बाद कितना पैसा भारत सरकार को देगी, इस बात पे झगड़ा था। और भारत सरकार चाहती थी कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा रिजर्व बैंक उनको दे उतना उनके लिए अच्छा रहे, उनकी बजट उतनी मजबूत बने। और ये इन दोनों का कहना था कि ये रीवैल्यूएशन रिजर्व्स है, इसका मतलब ये नहीं कि हमारा डॉलर या हमारा पाउंड्स का संख्या बढ़ गया है, हम अपनी रिवैल्यूएशन, हम अपना पास जो पैसे थे उसको हमने, क्योंकि हमारा रुपया गिर गया है उसलिए लग रहा है कि हमारे पास ज़्यादा पैसे हैं, पर अगर रुपया कभी मजबूत हो जाए तो फिर वो रिजर्व्स उतने ही रहेंगे। तो इसलिए ये पैसे आप ना लीजिए, खास तौर से इसलिए क्योंकि हमारी जो बैंकिंग क्षेत्र है उसमें बहुत सारी भारी मार ऑलरेडी पड़ चुकी है एनपीएस की, और उसमें से कौन सा बैंक की क्या माली हालत होगा हमें मालूम नहीं है। तो ये बात अक्टूबर में विरल आचार्य ने एक वक्तृता में बोली थी, उसके बाद दिसंबर में इसको लेके और झगड़ा हुआ था। और जैसे आपको मालूम है कि रिजर्व बैंक के गवर्नर तो चले गए, यद्यपि ऑफिशियली उन्होंने पर्सनल रीजंस के लिए ही गए थे। <clears throat> अब आज ही आज रिजर्व बैंक की जो बिमल जलान कमेटी है रिजर्व बैंक के ऊपर, जो इस रिजर्व्स के बारे में सोच विचार करेगी, उसकी मीटिंग थी। कहा जा रहा था कि इस मीटिंग में फाइनल हो जाएगी कि कितना पैसा वो वाकई में रिजर्व्स रख सकेंगे या रखेंगे वगैरह वगैरह। और आज ही खबर आया कि विरल आचार्य साहब ने कह दिया है कि हम तेईस से ज़्यादा बाद में नहीं रहेंगे। वो मीटिंग बहरहाल आज नहीं हुई क्योंकि गर्ग साहब जो फाइनेंस सेक्रेटरी हैं वो व्यस्त थे, बजट बनाने में नेचुरली व्यस्त, इस वक्त तो व्यस्तता रहेगी। परंतु प्रश्न, सवाल, बहुत सारे प्रश्न आ जाते हैं कि क्या वजह, शायद निजी ना हो,
वजह जो है निजी नहीं है, बहुत संक्षेप में जानना चाहूँगा, रिजर्व बैंक का जो फंड्स होते हैं, जो पैसा होता है, जो उनके पास होता है, क्या कोई परंपरा रही है हमारी कि रिजर्व बैंक के पैसे को भी लिया जाए?
नहीं, इस तरह का कोई परंपरा नहीं रहा है।
हम्म
डिविडेंड रिजर्व बैंक देती है, वो अलग चीज़ है, वो डिविडेंड उनका आय है, रोजगार है।
जी
आ, ये इस तरह से रिजर्व बैंक का कोई रीएवैल्यूएशन करके या एवेल्यूएशन करके उसकी जो सरप्लस, उसकी जो रिजर्व है ये सरप्लस नहीं है, उसको सरकार नॉर्मली नहीं लेती है।
नहीं लेती है। यानी सरकार की जो आर्थिक हालत है वो बहुत अच्छी नहीं है। आज ही बीएसएनएल ने एक एसओएस भेजा है सरकार को कि हमें पैसा चाहिए अपना काम चलाने के लिए, बीएसएनएल जैसी कंपनी ने भी। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। Prime minister economic advisory committee के अध्यक्ष विवेक देबरॉय ने अंग्रेजी वेबसाइट लाइव मिंट को एक इंटरव्यू दिया है। इस इंटरव्यू में उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी के प्रधानमंत्री मोदी के चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र रहे अरविंद सुब्रमण्यम के उस रिसर्च पेपर को खारिज किया है जिसमें अरविंद सुब्रमण्यम ने यह दावा किया था कि 2011-2012 और 2016-2017 के दौरान जीडीपी को करीब 2.5 फीसद बढ़ाकर दिखाया गया था।
विवेक देबरॉय ने इस रिपोर्ट में ये भी कहा है कि अर्थव्यवस्था की रफ्तार सुस्त है, ये बताने के लिए उन्हें अरविंद सुब्रमण्यम की ज़रूरत नहीं है, वो हम जानते हैं। विवेक ने यह भी कहा है कि सुब्रमण्यम महज एक इकोनॉमिस्ट नहीं है, वो प्रधानमंत्री मोदी के चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र भी रह चुके हैं, इसलिए उनकी कई बातों को तवज्जो दी जाती है। इसलिए इनका मानना है कि एक पूर्व चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र यानी अरविंद सुब्रमण्यम को पब्लिक डोमेन में अपनी बात रखने से पहले सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि इससे देश को नुकसान पहुंचता है। लेकिन इसी इंटरव्यू में विवेक ने इस बात से इनकार नहीं किया कि देश की अर्थव्यवस्था अच्छे हाल में नहीं है। मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है कि सिर्फ विवेक देबरॉय ही नहीं, रथिन रॉय जो इकोनॉमिक एडवाइजरी कमेटी के मेंबर है प्रधानमंत्री की, रथिन रॉय ने भी ये कहा है कि हम ब्राज़ील और साउथ अफ्रीका की तरह मिडिल इनकम देश बनते जा रहे हैं। नीति आयोग के राजीव कुमार और इक्का दुक्का लोगों को छोड़ दें, अगर उनको हम छोड़ दें तो क्या प्रधानमंत्री के पास कोई काबिल टीम है देश की मौजूदा आर्थिक हालत से बाहर निकलने के लिए?
ये लैक ऑफ टैलेंट की बात पहले भी उठी है।
जी।
आप ये लोग ला सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। क्यों?
जैसे पहले लाए थे वो भी पैराट्रूपर्स थे और सही वक्त पर निकल लिए वो।
पैराट्रूपर्स, देखिए टेक्नोक्रेट्स, पैराट्रूपर्स कहे जो भी है, हर हर सरकार ला सकती है, ये भी ला सकते हैं, परंतु इस वक्त लगता है कि थोड़ी बहुत टीम में गैप्स हैं।
जी। जी।
बाकी जो एक बात तो है कि जो chief economic adviser, former chief economic adviser ने जिस तरह से कैलकुलेट किया उसमें सवालिया चिन्ह लगाया जा सकता है। प्रणब सेन जो कि former chairman national statistical commission थे, उन्होंने भी सवालिया चिन्ह पूछा है, क्योंकि उनका तरीका है कि वो कुछ आंकड़े, कुछ सिलेक्टेड आंकड़े लेके उन्होंने कैलकुलेट किया है, जिस तरह से चाइना का फिगर्स को करते हैं अमेरिकन इकोनॉमिक्स, क्योंकि चाइना का फिगर्स को हम भरोसा नहीं करते हैं।
हम्म।
आ, उतना शायद हमारे अभी तक भरोसा कम लायक नहीं है हमारी फिगर्स, परंतु हाँ कुछ सवालिया चिन्ह पहले से उठा हुआ है जीडीपी फिगर्स को लेके, उसीलिए शायद किया होगा। परंतु अरविंद सुब्रमण्यम के ये ढाई प्रतिशत वाले में ज़्यादातर अर्थनीति के जो विशेषज्ञ हैं वो मानते नहीं है इसको। परंतु जो दूसरी बात आपने जो कही वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि स्लो डाउन, अर्थनीतिक मंदी, इस बात को, इस बात से विवेक देबरॉय जी ना नहीं कह रहे हैं।
ना नहीं कह रहे हैं, बिल्कुल नहीं कह रहे हैं। जी। पाँच जुलाई को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन आम बजट पेश करेंगी।
बजट से पहले 11 जून से 23 जून तक प्री बजट मीटिंग्स का दौर भी चला। इन प्री बजट मीटिंग्स में निर्मला सीतारमन ने सभी राज्यों के वित्त मंत्री, prime minister economic adviser council के सदस्यों, कृषि, बैंक और फाइनेंशियल सेक्टर्स के एक्सपर्ट से मुलाकात की। बजट में निर्मला सीतारमन के सामने जो मुख्य चुनौतियाँ होंगी उनमें बैंकों के एनपीए होंगे, बेरोजगारी की बहुत बड़ी समस्या होगी, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को लाने की समस्या होगी, एक्सपोर्ट्स को बढ़ावा देना होगा, कैसे देंगे हम नहीं जानते, एग्रेरियन क्राइसिस यानी खेती किसानी से जुड़े मुद्दे होंगे और पब्लिक इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने जैसे मुद्दे शामिल होंगे। वित्त वर्ष फाइनेंशियल ईयर 2018-2019 की चौथी तिमाही जो 31 मार्च को ख़त्म हो गई, उसमें जीडीपी को बहुत बड़ा झटका लगा था और ग्रोथ रेट फिसल कर 5.8 फीसद पर पहुंच गई थी। मेरा तीसरा सवाल आपसे ये है जयंतो, निर्मला सीतारमन जब तक हमारी रक्षा मंत्री थी, जब तक हमारी रक्षा मंत्री थी, वो एक तरह से रक्षा मंत्री थी। हम्म, क्या आज हम पूरे आत्मविश्वास के साथ कह सकते हैं कि वो एक तरह से नहीं बल्कि वाकई वित्त मंत्री हैं, और क्या वो इन चुनौतियों का सामना कर पाएंगे?
आप कहने चाहते हैं कि जब वो रक्षा मंत्री थी तब रक्षा मंत्रालय की संचालन शायद ऊपर से डायरेक्टिव्स आती थी।
हम्म,
आ, अभी जिस तरह से सरकार चल रहा है, काफ़ी हद तक डायरेक्टिव्स तो नेचुरली पीएमओ से आएगी। ये नेचुरल है क्योंकि अगर आप देखें प्रधानमंत्री ने भी एक मीटिंग बुलाई थी हाल में, उसमें अर्थनैतिक विशेषज्ञों को, कैप्टन्स ऑफ इंडस्ट्री को उन्होंने बुलाया था, शनिचर को उन्होंने बुलाया था, उनसे उनसे भी वार्तालाप किया था और वो वार्तालाप से उन्होंने इनपुट लिया है। तो ये पीएमओ डायरेक्टिव जो है वो शायद आ सकता है क्योंकि ये सरकार में केंद्रीकरण की एक देख एक झलक दिख रही है, वो शायद हो सकता है।
बहुत संक्षेप में जानना चाहूँगा। एक तरफ आपने कहा कि प्रतिभा की, टैलेंट की कमी दिख रही है, गैप्स हैं। दूसरी तरफ आपने कहा कॉर्पोरेट से इनपुट लिया। तो जो बेम्ब्यूला प्लान था, जो महालनोबिस साहब थे, लेकिन टाटा और बिरला भी थे, जेआरडी टाटा और घनश्याम दास बिरला भी थे, क्या फ़र्क है उस स्थिति में और आज की स्थिति में? क्या कॉर्पोरेट्स बताएंगे कि हमारी अर्थव्यवस्था किस दिशा में जाएगी?
नहीं, कॉरपोरेट्स का एक बहुत बड़ा रोल तो रहेगा ही क्योंकि वो उनको आप अलग नहीं दे सकते हैं।
जी।
उनकी उनसे राय ज़रूर हर हर वित्त मंत्री, हर प्रधानमंत्री लेता है और लेना भी चाहिए, परंतु किस तरह से लेता है, कैसे लेता है, वो देखने की बात है। हमें भी नहीं पता कि किस तरह से लिया गया है। परंतु महालनोबिस के वक्त में ये था कि वो खुद अपने आप में एक बहुत बड़े विशेषज्ञ थे, पंडित नेहरू के वो बड़े खासो खास थे, तो उनकी आवाज़ उसमें पूरी जो प्लान थी उसमें उनकी आवाज़ ज़्यादा बुलंद थी। बाकियों ने ज़रूर हिस्सा लिया, बाकियों ने उनको ज़रूर मदद किया, पर उनकी आवाज़ बहुत बड़ी थी उसमें। उस तरह का कोई ओवरआर्किंग कोई व्यक्तित्व जो अर्थनीतिक व्यवस्था में जिनकी झलक दिखी जाए इस वक्त शायद ना हो। उन्नीस सौ इक्यानवे में लोग जैसे मनमोहन सिंह जी थे, उनका एक अपना पूरा तरीका था और उस तरह से उन्होंने काम किया है, उस तरह का नहीं रहा। आ, ये कहना चाहिए हमें ज़रूर कि नरसिम्हा राव जी ने उनको मौका दिया और पूर्ण पूरी तरीके से उनको उन्होंने सपोर्ट किया। मनमोहन सिंह जब खुद प्रधानमंत्री बने तब उन्होंने खुली छूट दी थी, जबकि वो खुद इतने बड़े विशेषज्ञ थे, फिर भी उन्होंने चिदम्बरम साहब और प्रणब बाबू को खुली छूट दी थी कि वो अपने तरीके से बजट बनाए। उन्होंने उतना ज़्यादा कुछ बहुत ज़्यादा इंटरफेयर नहीं किया।
जी। मतलब टीम के साथ चलना बेहतर होता है बजाय इसके कि सत्ता का केंद्रीयकरण हो या सोच का केंद्रीयकरण हो या रॉ विजडम का केंद्रीयकरण हो।
पर ये हुआ नहीं है कभी, ये नहीं कह सकते हैं। अगर आप साठ के दशक में इंदिरा गांधी, हाँ, तो भी हमें सोचना चाहिए।
ओह जी हाँ, बिल्कुल।